हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
गेहूं के आटे का halwa एक बार मेरे तरीके से बना के देखिए, आप पुराने सारे तरीके भूल जाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है, ये बारीक वाला आटा जिसे हम रोटी बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें एक कटोरी गेहूं का आटा ले लेना है। इस आपको जितनी क्वांटिटी में गेहूं के आटे का halwa बनाना आप उतना आटा लेके तैयार कर सकते हैं। और ये halwa चार से पाँच लोगों के लिए काफ़ी है, तो आप जितने लोग घर में हो आप उस हिसाब से आटा ले लीजिए। और सारा मेज़रमेंट हम उसी कटोरी से करेंगे, तो आप कोई भी एक बर्तन सेट कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए आटे को हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम पे इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेना है। जब एक से दो मिनट हो जाएंगे ना, तब हम इसमें सूजी ऐड करेंगे। तो एक कटोरी आटे में लगभग दो चम्मच सूजी ऐड करनी है, इससे ज़्यादा ऐड नहीं करनी है। और सूजी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम हमें हाई नहीं करनी है, लो फ्लेम पे इसे लगभग छः से सात मिनट के लिए भूनना है, जब तक कि आटे में से एक अच्छी सी खुशबू नहीं आने लग जाती। और जैसे ही आटे में से खुशबू आना शुरू हो जाए तब हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी घी लिया, इसमें हम ज़रूरत के हिसाब से घी डालेंगे। और आप मेरे तरीके से halwa बनाएंगे ना तो इसमें आपको घी भी बिल्कुल कम नहीं लगेगा और हमारा halwa है ना वो मज़ेदार बनके तैयार होगा। तो हमें इसमें एक साथ घी ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बस यहाँ पे मैंने दो चम्मच घी ऐड किया है। घी ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर से हम इसमें दो चम्मच घी और ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखना है कि पूरा घी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करते हुए घी डालेंगे। अगर आप रेगुलर तरीके से आटे का halwa बनाएंगे ना तो आपको जितना आटा लिया है उतना आपके हलवे में घी लग जाएगा। और अगर आप इस तरह से बनाएंगे ना तो इसमें घी काफ़ी कम लगेगा। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच घी और ऐड कर दिया, इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। लेकिन अभी भी थोड़ा सा आटा सूखा लग रहा है तो मैं इसमें दो चम्मच घी और ऐड कर दूंगी। इससे ज़्यादा हमें घी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जो हम लास्ट में इसमें घी डालेंगे ना वो घी इसमें काफ़ी होगा। और यहाँ पे देखिए इतना घी इसमें बच के तैयार हो गया, इससे ज़्यादा हम इसमें घी नहीं डालेंगे। और ये घी को हमें आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे जब घी आटे में अच्छे से मिक्स हो गया तब मैंने गैस की फ्लेम थोड़ी सी हाई कर दी और हाई फ्लेम पे इसे तब तक भूनना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता और इसमें से अब बहुत अच्छी सी खुशबू आना शुरू नहीं हो जाती। इसे हमें लगातार चलाते रहना है, बीच में छोड़ना नहीं है। अगर आप लो फ्लेम पे बना रहे हैं तो आप बीच में थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ सकते हैं, बीच बीच में चलाते रहिए। लेकिन अगर आपने गैस की फ्लेम हाई रखी है तो इसे लगातार ही आपको चलाना पड़ेगा। तो इसे लगभग छः से सात मिनट तक भूनेंगे ना तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए बिल्कुल पास है। और इसमें जो हमने सूजी डाली थी ना उससे इसमें दाने भी बनके तैयार हो जाएंगे।
और यहाँ पे देखिए दो से तीन मिनट मैंने आटे को और भून लिया और अब देखिए इसका कलर बिल्कुल परफेक्ट आ गया है। तो मैंने यहाँ पे साइड में पानी गर्म होने के लिए रख दिया तो जिस कटोरी से हमने इसमें आटा डाला था उसी कटोरी से हमें पानी डालना है। तो आप दो कटोरी या तो माप के गर्म कर सकते हैं। मैंने पानी को पहले ही उबाल के रखा था तो मैं यहाँ पे दो गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। गिलास और कटोरी की साइज़ सेम ही है, इसीलिए मैंने गिलास से डाला। आप जिस भी बर्तन से आटा लिया आपने उसी हिसाब से आप इसमें पानी डालिए। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी पहले डाल दिया। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें एक गिलास पानी और ऐड कर देंगे। ध्यान रखना है कि पूरा पानी एक साथ ऐड नहीं करना है। अगर आपने पूरा पानी एक साथ ऐड कर दिया तो फिर इसमें लम्स बन जाएँगे और जो halwa बनेगा वो अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पे मैंने दूसरा गिलास भी गर्म पानी डाल दिया है और पानी हमें इतना गर्म करना है कि उसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए। तो यहाँ पे दो गिलास मैंने पानी डाल दिया, इससे ज़्यादा इसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए halwa हमारा अच्छे से मिक्स हो गया, लेकिन अभी इसका थोड़ा सा कल, कलर इसका फीका लग रहा है। तो हम इसमें जब मीठा ऐड करेंगे तब ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और एक से दो मिनट के लिए मैं इसे अच्छे से भून लेना है जब तक कि इसमें से घी अलग होना शुरू नहीं हो जाए। अगर इसमें घी अलग होना शुरू नहीं होगा और आप इसमें पहले ही मीठा ऐड कर देंगे ना तो फिर इसमें मीठे और पानी दोनों का टेस्ट अलग अलग आएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से halwa गाढ़ा हो गया है और इसमें अब पानी की क्वांटिटी बिल्कुल भी नहीं लग रही है। और यहाँ पे देखिए आपको देख के ही पता चल रहा होगा कि इसमें से घी अलग होना शुरू हो गया है। तो मैं यहाँ पे मीठे में ऐड कर रही हूँ गुड़। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी गुड़ लिया है। आप अगर चीनी डालना चाहते हैं तो आप एक कटोरी चीनी भी ले सकते हैं। गुड़ को मैंने यहाँ पे क्रश करके लिया है। तो हम इसमें गुड़ डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो आप गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। ये मीठा बिल्कुल परफेक्ट है, ना तो ज़्यादा है और ना ही कम है। अगर आप फिर भी बिल्कुल कम मीठा खाते हैं तो आप गुड़ की क्वांटिटी या आप चीनी डाल रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। और जैसे ही हम इसमें मीठा डालेंगे, देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अगर आपने चीनी डाली है तो थोड़ा सा कलर हल्का आएगा, अगर आप गुड़ डाल रहे हैं तो इसका कलर एकदम बादाम जैसा हो जाएगा। हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हमें इसे एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से भुनने देना है। तो यहाँ पे देखिए एक से दो मिनट हो गया है, घी इसमें पूरी तरह से अलग हो गया है और हमने इसमें घी पूरा एक कटोरी नहीं डाला है। टोटल आप दस चम्मच मान के चलिए घी, तो उसमें से छः चम्मच ही हमने इसमें घी डाला और चार चम्मच बच गए हैं। अगर आप नॉर्मल रेगुलर तरीके से आटे का halwa बनाते हैं तो आपका उसमें पूरा एक कटोरी घी लग जाता और फिर भी हलवे से घी अलग होना शुरू नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए हमारा halwa बन के तैयार हो गया। तो हम इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डाल देंगे और कटे हुए बादाम डाल देंगे। इसमें ड्राई फ्रूट और इलायची पाउडर ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे हटा भी सकते हैं। और हलवे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और हलवे को एक दूसरे बर्तन में निकाल के तैयार कर लेंगे।
और यहाँ पे देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि हमारा halwa कितना मज़ेदार बन के तैयार हुआ है। और अगर आप सूजी से भी halwa बनाएँगे ना तो वो halwa भी इतना टेस्टी नहीं बनेगा। और यहाँ पे देखिए इसमें से पूरी तरह से घी चारों तरफ़ से अलग हो गया। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे, इसे दूसरे बर्तन में निकालेंगे। तो लीजिए तैयार है हमारा मज़ेदार सा गेहूँ के आटे का halwa. उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।